वो आंखें आज बंद हो चुकी है जो कल तक कलेक्टर बनने के सपने देखा करती थी। वो धड़कनें आज थम चुकी है जो कल तक UPSC के नाम से धड़का करती थी। और देर से ही सही, पर आज द हिंदू अखबार में किसी नामचीन कोचिंग संस्थानों का एडवर्टीजमेंट नहीं आया है। मानो Delhi में जो तीन UPSC Aspirants की मृत्यु हुई है, उन्हें मौन होकर श्रद्धांजलि दी जा रही हो। आज मैं Delhi के इन्हीं कोचिंग संस्थानों पर बात करने वाला हूं जो दावा करते हैं कि हमारे यहां से पढ़ लो, कलेक्टर तो हम ही बना देंगे। भले बेसमेंट में गोदाम कहकर लाइब्रेरी चलाएं और अपने ही छात्रों को जल समाधि लेने को मजबूर कर दें। भले एक ही क्लासरूम में 300 से 400 लोगों को कलेक्टर बनाने की ट्रेनिंग दे दें। लास्ट बेंच पर बैठा सोनू अगर पिछले पांच साल से प्रीलिम्स भी क्वालिफाई नहीं कर पा रहा, किसे फर्क पड़ता है? मोटिवेट तो उसे भी करना है। अगर अंतिम प्रयास में भी प्रीलिम्स की बाधा वो क्रॉस नहीं कर पाया तो किसे फर्क पड़ता है? स्टेट पीसीएस तो है ही, वहां एज लिमिट भी सैंतीस साल है। सोनू अब स्टेट पीसीएस की तैयारी कर लेगा। पर सोनू को ये कौन बताएगा कि 40 साल तक जिस स्टेट पीसीएस की तैयारी वो करेगा, वहां अगर नौकरी मिल भी जाए तो 20 साल बाद वो रिटायर हो जाएगा। अगर कुछ रिटायर नहीं होने वाला तो वो है इन कोचिंग संस्थानों का फॉर्मूला। हमारे यहाँ आओ, कलेक्टर के सपने सजाओ और हमें मोटी फीस दे जाओ। जो कल तक Instagram के रील्स से लेकर यूट्यूब के हर तीसरे शॉर्ट्स में कलेक्टर बनने के लिए मोटिवेट किया करते थे, आज अदृश्य हो चुके हैं। आइए सर, और मोटिवेट कर दीजिए। कोचिंग संस्थान के बेसमेंट से बच निकले उन स्टूडेंट्स को जिनके तीन मित्र अब उनके बीच नहीं रहे। पर मोटिवेशन का चूरन उन पेरेंट्स को कैसे खिलाइएगा जिनकी गोद सूनी हो चुकी है। अगर पांच रुपए के पार्ले जी बिस्किट के पैकेट पर इंग्रेडिएंट्स लिखना जरूरी है तो कलेक्टर बनाने वाले कोचिंग माफिया अपने हर एडवर्टीजमेंट में ये क्यों नहीं बता सकते कि इनके कितने छात्रों ने UPSC प्रीलिम्स क्वालिफाई किया और कितने उस एग्जाम में पास नहीं हो सके। ये मुखर्जी नगर के डाकू कलयुग के बाली हैं। जो भी इनके पास जाता है उसकी आधी संपत्ति इनकी हो जाती है। अद्भुत शक्ति है। इन कोचिंग माफियाओं पर एक्शन लेना इतना आसान भी नहीं है। इनके चेले ब्यूरोक्रेसी में फैल चुके हैं।
कई तो मीडिया के सामने दावा करते हैं कि अगर हम कुछ काम करवाना चाहें तो हमारे लिए आसान होता है। कई ब्यूरोक्रेट कभी कभार इन्हीं कोचिंग संस्थानों में आकर मोटिवेशन वाला चूरन भी बांट जाते हैं। अपना सोनू यही चूरन खाकर तो आज भी इनके गुन गा रहा है। समय आ गया है कि सरकार शिक्षा के इन व्यापारियों पर सख्त एक्शन ले, वरना मोटिवेशन का चूरन अभी न जाने कितने युवाओं के सुनहरे भविष्य पर ग्रहण लगाएगा।